हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair पाइथन के इस फ्री कोर्स में, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं getters and setters method in Python. आपको याद है लास्ट टाइम हम लोगों ने बात की थी कि यदि मुझे क्लास के डेटा मेंबर्स को इनिशियलाइज करना है, इंस्टांस वेरिएबल्स को अगर मुझे इनिशियलाइज करना है तो we have an option init method. और अगर मुझे उन्हीं इंस्टांस वेरिएबल को ऑब्जेक्ट के करस्पॉन्डिंग प्रिंट करना है तो मैंने आपको एसटीआर मेथड का कॉन्सेप्ट बताया था। तो हमने कॉम्बिनेशन देखा था इनिट और एसटीआर मेथड का, राइट। लेकिन ड्रॉबैक पे भी हम लोगों ने बात की थी कि Python don't have the concept of method overloading. मतलब अगर मैं एक से ज्यादा इनिट मेथड लिखता हूं तो वो सेकंड इनिट मेथड को कंसीडर कर लेगा। तो अब यहां पर प्रॉब्लम यह है कि सर अगर मुझे अपने डेटा मेंबर्स को डिफरेंट टाइप से इनिशियलाइज करना है, है ना, we have a number of variables, और अगर उन नंबर ऑफ वेरिएबल्स को मुझे डिफरेंट फॉर्मेट में इनिशियलाइज करना है तो यहां पर आप समझिए इवन इंडस्ट्रीज सेज that कि to initialize the data member in a class rather than go for the constructor use getters and setters. तो अब यहां पर एक बड़ा कंफ्यूजन होता है बच्चों को एज अ बिगिनर। जब आप धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे you know very well what is getters and setters, कि Getters और Setters क्या होते हैं। लेकिन इनिशियल लेवल पे जब हम बिगिनिंग लेवल पे होते हैं तो ये कॉन्सेप्ट बड़ा कंफ्यूज करता है। और यहां पर यह चीज सुनना, Getters and Setters का पाइथन से कोई कंसर्न नहीं है। मतलब इट इज नॉट नेसेसरी कि Getters and Setters कोई पाइथन का टॉपिक है, ये जावा में भी यूज होता है, ये डॉट नेट में भी यूज होता है, ठीक है। मतलब जब भी क्लास के डेटा मेंबर को इनिशियलाइज करने की बात होती है तो हमेशा सजेशन ये दिया जाता है कि आप बजाय कंस्ट्रक्टर के आप Getters और Setters को यूज करो, क्योंकि इससे पूरे डेटा की कंट्रोलिंग हमारे हाथ में होती है। तो बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है ना कि सर क्या बोले जा रहे हैं आप, लेकिन समझ में तो कुछ आ नहीं रहा है कि Getter Setters कैसे आपके डेटा की कंट्रोलिंग करेंगे। चलिए तो बात करते हैं Setters क्या होते हैं और Getters क्या होते हैं। Setters वो मेथड होती हैं जिनको यूज करके हम इंस्टांस वेरिएबल का इनिशियलाइजेशन करेंगे। मतलब यदि मुझे किसी क्लास के वेरिएबल्स को, किसी इंस्टांस वेरिएबल को अपने डेटा के अकॉर्डिंग इनिशियलाइज करना है, so we have setters methods in a class. और यदि मुझे उन डेटा मेंबर को एक्सेस करना है कि suppose we have a setters, अब मैंने अपने क्लास के डेटा मेंबर को इनिशियलाइज कर दिया, बट इन एनी मोमेंट अगर मुझे उन वेरिएबल्स की वैल्यू को एक्सेस करना है तो वो Getters मेथड होती है। आई बात समझ में? तो Setters, अच्छा दोनों में डिफरेंस समझ लेना। Setters वो मेथड होती है जो आपसे हमेशा वैल्यू मांगेंगी, जिनका रिटर्न टाइप कभी कुछ नहीं होगा, जो, जो कभी कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करेंगे। लेकिन Getters वो वैल्यू होती, मेथड्स होती हैं जो आपसे कभी कुछ मांगेंगी नहीं, देंगी। मतलब जब भी मैं गेट बोलूंगा ये मुझे वैल्यू रिटर्न करेंगे, तो इनसे हमेशा वैल्यू रिटर्न होगी। मतलब ये वो मेथड्स होंगी जो वैल्यू रिटर्न करेंगे और ये वो मेथड्स होंगी जो आपसे डेटा मांग के उस डेटा के साथ इंस्टांस वेरिएबल को सेट करेंगे। ठीक, चलिए तो बातें करने की बजाय एक्शन पे बिलीव करते हैं हम।
एक एग्जाम्पल देखते हैं कि कैसे हम Getters और Setters को यूज करके क्लास के डेटा मेंबर को इनिशियलाइज करेंगे। लास्ट टाइम तक हम लोगों ने कंस्ट्रक्टर के बारे में पढ़ा कि यदि मुझे क्लास के डेटा मेंबर का इनिशियलाइजेशन करना है, यदि मुझे इंस्टांस डेटा को इनिशियलाइज करना है, यदि मुझे ऑब्जेक्ट के करस्पॉन्डिंग डेटा को इनिशियलाइज करना है, so we have an init method, right. लेकिन अब इनिट की बजाय हम यहाँ पे Setters को यूज करते हैं। तो आप देखिए एक सिंपल सा एग्जांपल देखते हैं। सपोज एक क्लास मैंने बनाई है एम्प्लॉय के नाम से। Suppose we have an employee class, okay. ये मैंने क्लास बनाई, क्लास का नाम रखा हमने एम्प्लॉय, ओके। अब इस एम्प्लॉय क्लास में मुझे कुछ इंस्टांस वेरिएबल को इनिशियलाइज करना है, लाइक एम्प्लॉय का आईडी, एम्प्लॉय का नेम, एम्प्लॉय का डिपार्टमेंट, एम्प्लॉय की सैलरी। ये मुझे कुछ डेटा इनिशियलाइज करना है। तो यहां पर हमने क्या किया, यहां पर इन डेटा को अगर मुझे इनिशियलाइज करना है तो या तो मेरे पास एक तरीका है मैं एक कंस्ट्रक्टर बनाऊं चार पैरामीटर के साथ में, लेकिन बच्चे यदि मैं उस कंस्ट्रक्टर को चार पैरामीटर के साथ डिफाइन करूंगा तो इसका मतलब है मुझे चार वैल्यू कंपलसरी देना पड़ेगी। रिमेंबर, यदि मैं यहां पर इनिट मेथड को डिफाइन करता हूं समथिंग लाइक this, init, यानी अभी मैं इसको टेम्परेरी डिफाइन कर रहा हूं क्योंकि इसको हटाना है मुझे, सेल्फ कॉमा, यदि मैंने लिया आईडी, यदि मैंने लिया नेम, यदि आपने लिया यहाँ पे डिपार्टमेंट, यदि आपने लिया यहाँ पे सैलरी, तो फिर कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि आपको इस मेथड को, इस मेथड को जब भी आप ऑब्जेक्ट बनाओगे आपको चार आर्गुमेंट कंपलसरी पास करने पड़ेंगे। यदि आप ये चाहते हैं कि आपका डेटा केवल अभी आईडी और नेम को लेकर इनिशियलाइज हो जाए, क्योंकि अभी तक उसको डिपार्टमेंट अलॉट नहीं हुआ है, अभी उसकी सैलरी फाइनल नहीं हुई है, लेकिन मुझे उसका रजिस्ट्रेशन करना है, तो फिर आप आईडी नेम को कैसे दोगे? आपको तो चारों पैरामीटर देने पड़ेंगे ना, because your init method will consist four parameter. अगर आप सोच रहे हैं कि सर एक और इनिट मेथड बना देंगे जो दो पैरामीटर वाली होगी, तो मेरे लाल, मेरे बच्चे, लास्ट टाइम ही पढ़ा के आ रहा हूं मैं कि ओवरलोडिंग पॉसिबल नहीं है पाइथन में। तो फिर इसकी बजाय बेटर तरीका क्या है कि हम क्लास के डेटा मेंबर को इनिशियलाइज करने के लिए Setters बनाते हैं। तो आप देखो, अब यहां पर यह जरूर आप ध्यान रखना, जितने डेटा होंगे उतने सेटर बनेंगे और उतने गेटर मेथड बनेंगे। जैसे अगर मुझे आईडी को इनिशियलाइज करना है तो सेटर मेथड हमेशा कैसी होती है, नाम सेट से शुरू होता है, सेट, और जिसको इनिशियलाइज करना है, जैसे मुझे आईडी को इनिशियलाइज करना है तो इस मेथड का नाम क्या होगा, set ID, set ID, set I capital D. मतलब ये कोई फिक्स नहीं है कि आपको ऐसा ही लिखना है, आई कैपिटल आप स्मॉल भी लिख सकते हैं, और ये कोई इनबिल्ड मेथड नहीं है, ये ध्यान रखना। ये मैं अपनी सेटर मेथड डिफाइन कर रहा हूं, तो हमने क्या लिखा, डिफाइन सेट आईडी, और इसको एज अ पैरामीटर हमने एक वैल्यू रिसीव करी है सेल्फ के साथ में। यदि मैंने सेल्फ लिखा है तो सेल्फ के साथ में ये मेथड मुझसे एक वैल्यू मांगेगी, मैंने दे दिया आईडी। तो अब मैं यहां पर क्या लिखूंगा, सेल्फ Self dot ID equal to ID, मतलब केवल एक वैल्यू मैंने इससे सेट की है। तो ये मेरा आईडी की सेटर मेथड बन गई। This is what setter method, ये मेरी सेटर मेथड बन गई किसकी, आईडी की, सेटर मेथड ऑफ आईडी। तो इसका मतलब ये है मुझे जब भी आईडी को इनिशियलाइज करना होगा मैं केवल इस मेथड को कॉल करूंगा। अब इसी की गेटर मेथड देखो आप कैसी होगी। यदि मैं चाहता हूं कि मुझे किसी भी मोमेंट पे आईडी देखना है, तो इसकी getter method define get ID. अब ये मेथड मुझसे एज अ पैरामीटर कोई पैरामीटर मतलब कोई आर्गुमेंट नहीं हम देंगे इसको, लेकिन इस मेथड से रिटर्न क्या करेंगे, return self dot ID, return self dot ID. तो ये हमने सेटर गेटर बना लिए आईडी के। अब बस यहां पर एक क्वेश्चन जरूर है, सर जितनी मेथड्स होंगी उतने सेटर उतने गेटर बनेंगे, बिल्कुल अभी बनेंगे, लेकिन आगे जैसे जैसे हम एडिटर्स पे जाएंगे there are lot of editor जो आपको सेटर गेटर इंप्लिसिट बना के देंगे, इंप्लिसिट बना के देंगे in the sense there is an option in this editor so that your setters and getters automatically generate. Okay, तो ये मैंने सेटर गेटर बनाया, ये गेटर किसका है, ये मैंने बोल दिया this is a getter of ID, getter method of ID. तो अब देखो आप, अभी पहले एक की बात करें, यदि मान लो मुझे एक एम्प्लॉय का आईडी सेट करना है तो जहां पर हम इस मेथड को कॉल करेंगे, जैसे मान लो मैंने कॉलिंग वाली प्लेस पे आया, अब मुझे किसी डेटा से अपना आईडी सेट करना है, तो हम हमेशा ऑब्जेक्ट बनाते हैं क्लास का। मैंने लिखा E one equal to employee. जब हमने लिखा E one equal to employee, तो इस ई वन के लिए क्लास ने मेमोरी एलोकेट की। अरे समझ में आ रहा ना, ये तो बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है यार अब तो, कि जब आप ई वन को डिफाइन करोगे तो आपकी क्लास मेमोरी एलोकेट करेगी। अब जब मुझे इस डेटा को इनिशियलाइज करना है आईडी को, तो मैं यहां क्या लिखूंगा, ई वन, सॉरी हम यहां पे क्या लिखेंगे, E one, E one dot set ID, और ये मैंने आईडी दे दिया मान लो हंड्रेड। तो क्या हुआ, इस ई के लिए ये जो क्लास ने एलोकेट की है, एम्प्लॉय नाम की क्लास ने जो मेमोरी एलोकेट की है, उसमें आईडी की वैल्यू जैसे ही ये सेटर कॉल होगा, आईडी की वैल्यू कितनी सेट हो गई, हंड्रेड। किसके करस्पॉन्डिंग, ई वन के। ये पूरी मेमोरी ई वन के लिए चल रही है अभी, E one is an instance of this class. अब यदि मान लो मैंने आपसे बोला कि मुझे आईडी की वैल्यू देखना है, I want to print the value of ID, तो मैं सिंपली क्या लिख दूंगा, print, print E one dot get ID, E one dot get ID. तो यदि मैंने लिखा यहाँ पे E one dot get ID, so this get ID method returns me that ID जो मैंने ये इनिशियलाइज किया हुआ है। तो यहां पर मुझे आईडी की वैल्यू प्रिंट होके मिल जाएगी।
तो कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है आपको कि क्या कर रहे हैं हम? अगर आपको क्लास के डेटा मेंबर को <clears throat> इंडिविजुअली इनिशियलाइज करना है, देखो आप, यदि आपको ये लगता नहीं सर ऑप्शनल वैल्यू कभी होगी नहीं, मतलब जब भी आप कोई ऑब्जेक्ट बनाएँगे कंपलसरी आपको तीन चार पांच वैल्यू देना है, तो फिर इनिट मेथड बेस्ट है, then init method is best. फिर आप ऑब्जेक्ट प्रिंट करके वैल्यू देखेंगे तो एसटीआर मेथड ओवरराइट कर सकते हैं हम। एसटीआर मेथड पढ़ी हमने लास्ट लेक्चर में, इनिट और एसटीआर का कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया था। लेकिन वो तब बेस्ट है जब आपको क्लास में कंपलसरी डेटा इनिशियलाइजेशन करना है कि if your class is having five member और all this five member must be initialize with all the object, तो फिर आप इनिट और एसटीआर मेथड को यूज करो, इनिट फॉर सेट और एसटीआर फॉर प्रिंट। ओके, लेकिन यदि आपके क्लास में डेटा मेंबर ऐसे हैं जहाँ कुछ ऑब्जेक्ट के लिए आपको ऑप्शनल रखना है, तो फिर गेटर और सेटर सबसे बेस्ट ऑप्शन है। फिर वहाँ पर हम गेटर सेटर को यूज करेंगे। तो ये मैंने अभी गेटर सेटर किसका बनाया, आईडी का। अब देखो आप, सिमिलरली अगर मुझे गेटर सेटर बनाने हैं, है ना, और गेटर सेटर बनाने, ये तो हमने एक को बना के अभी कॉन्सेप्ट को समझा है। लेकिन यदि हम चाहते हैं कि सर ऐसा ही गेटर सेटर मुझे नेम का भी बनाना है, तो नेम का गेट सेटर हम किस नाम से बनाएँगे, define set name, define set name self comma name, define set name self comma name. और यहाँ पर हमने इसको डिफाइन किया, क्या लिखा, self dot name equal to name. तो ये जो नेम में पैरामीटर आएगा लोकल वेरिएबल में, वो आपके सेल्फ डॉट नेम को असाइन हो जाएगा। ये आपका सेटर बन गया। Similarly define get name, define get name self, ठीक है, और यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, return, return self dot name. So in this way will define getter setter getter setter getter setter. ये सेटर गेटर आईडी के, ये सेटर गेटर नेम के, एक सेटर गेटर सैलरी का, एक सेटर गेटर डिपार्टमेंट का। तो एडवांटेज इसका ये है बेटा कि यदि आप सबके ऐसे गेटर सेटर बना लोगे, है ना, ये आपने आईडी का बनाया, आप समझ में आ गया ना कैसे बनाना है, नेम का, ऐसे ही सैलरी का सेटर कैसे बनेगा, set salary, self comma salary, get salary. अभी जब प्रैक्टिकल देखेंगे तो मैं आपको सारे सेटर गेटर बना के बता दूँगा। अभी यहाँ पर आप केवल कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करो, क्योंकि industry is always required that you must initialize your data member with setter getter. जब आप कोई लाइव प्रोजेक्ट पे काम करोगे, जब आप कोई ऐसी एप्लीकेशन पे काम करोगे जहाँ पे आपको इस तरीके से डेटा मेंबर को इनिशियलाइज करने की रिक्वायरमेंट होगी, so that your getter setter must be required there. वहाँ पर आपको गेटर सेटर का कंपलसरी यूज आएगा, क्योंकि initializing the data member using constructor is the old fashion.
Now the new fashion and that is what setter getter, क्योंकि यहाँ कंट्रोलिंग हमारे हाथ में है, राइट। अब देखो आप, अब इन दोनों को अगर हम इनिशियलाइज कर रहे हैं तो कॉलिंग प्लेस पे हमने क्या किया, जहाँ भी आप ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे हमने लिखा E one equal to employee, ठीक है, and then I call E one dot set I D one zero one, E one dot set name, E one dot set name, and that is what, suppose Vishal. तो इससे क्या एडवांटेज है आप समझना, अगर आपने सेटर गेटर सेटर गेटर सब बना लिए तो आपका एक ऑब्जेक्ट मल्टीपल वैल्यू कंसिस्ट करके रखेगा, राइट। तो अब इससे क्या हुआ, आपने दो सेटर, अब आपको लगता है कि सर मुझे जैसे अगर मान लो मैं ऑब्जेक्ट को प्रिंट करता हूं, यदि मैंने लिखा प्रिंट ई वन, तो याद है हमने पढ़ा था ऑब्जेक्ट का प्रिंट होना मतलब कौन सी मेथड कॉल होती है, एसटीआर। पर एसटीआर तो आपको आईडी और नेम दोनों प्रिंट करके देगी, और अगर छह मेंबर हुए तो छह मेंबर प्रिंट करके देगी। लेकिन अगर आपको लगता है सर मुझे केवल एम्प्लॉय का नाम देखना है, so that you will go for E dot get name. आप केवल किसको यूज करोगे, E dot get name method को। यदि आपको लगता है आपको उसकी केवल सैलरी देखना है, so you should go for E dot get salary. तो जब सेटर गेटर हमारी क्लास में होते हैं तो जिस पर्टिकुलर डेटा की रिक्वायरमेंट होती है हम उसी में वैल्यू सेट करेंगे। जिस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए आपको डेटा रीड करना है आप केवल उसी वैल्यू को रीड करोगे। So that is what an advantage of setter and getter method. ये सेटर गेटर मेथड के एडवांटेज होते हैं कि the data controlling is completely in the hand of programmer. समझ में आया आपको कॉन्सेप्ट, समझ में आया सेटर गेटर का? अभी हम इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन भी देखते हैं तो चीजें और आसान हो जाएँगी। लेकिन आप समझना बेटा, ये, ये कोई पाइथन की इनबिल्ट मेथड नहीं है। Again I am telling you, ये एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट है, एम्प्लॉय क्लास है, तो हम एम्प्लॉय के लिए बात कर रहे हैं। यदि यही स्टूडेंट क्लास होती तो हम स्टूडेंट क्लास के लिए बात करते। लेकिन क्लास में वंस we declare और define setter getter, so I hope आपको समझ में आया होगा इसके एडवांटेजेस क्या क्या है। So to initialize the data member of a class, यदि आपसे पूछा जाए how many ways we initialize the data member of a class, so there are two ways. Either you should go for constructor init method और you will go for setter method. How we access the data member of a class, दो तरीके हैं, या तो आप ऑब्जेक्ट के प्रिंट करने पर डेटा मेंबर को एक्सेस कर लो, class in the sense I am talking about instance variable, कि यदि आपको इंस्टांस वेरिएबल को एक्सेस करना है तो एक्सेस करने के दो तरीके हैं, या तो आप इंस्टांस वेरिएबल्स को एसटीआर मेथड से रिटर्न करवा दो जो हमने लास्ट टाइम कॉन्सेप्ट पढ़ा था, और या फिर आप इंस्टांस वेरिएबल को गेटर के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं।
क्लियर है? तो I hope you understand what is setters and getters method. Setters getters method क्या होती है और क्यों हम Setters Getters को यूज करते हैं। तो इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को हम देख लेते हैं ताकि कहीं कोई कंफ्यूजन ना रहे, और उसके बाद भी अगर कंफ्यूजन है तो यार feel free to ask me. लेकिन टॉपिक इंपॉर्टेंट है, जब भी आप अपना फाइनल प्रोजेक्ट बनाओगे तो आपसे एक्सपेक्टेशन यही रहेगी कि आप इंस्टांस वेरिएबल का इनिशियलाइजेशन सेटर गेटर के थ्रू करें रादर देन कंस्ट्रक्टर से। कि कंस्ट्रक्टर को यूज करने की बजाय you should go for setters and getters method. कि आप अपने हर वेरिएबल की सेटर मेथड बनाएं, आप अपने हर वेरिएबल की गेटर मेथड बनाएं। तो I hope you can understand और आपको टॉपिक समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और इससे बढ़िया और इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। टिल then video को शेयर करिए और लाइक जरूर करिए, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक आप समझिए इस चीज को, और अब हम इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को भी देख लेंगे और फिर कुछ और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे। चलिए टेक केयर, बाय, मिलते हैं।